नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल Mona's Den में और मैं हूं मोना। आज मैं आपके लिए लाई हूं एक protein hair mask जो आपके बालों की ग्रोथ को डबल करके आपके बालों को silky और शाइन बनाएगा। दोस्तों, ये वाला पैक इतना अच्छा है कि आपको सब पूछेंगे कि क्या आपने कुछ हेयर ट्रीटमेंट लिया है। तो चलिए हम देखते हैं कि मैंने ये बनाया कैसे है और हमने लगाना कैसे है। दोस्तों, वीडियो पूरा देखिए क्योंकि वीडियो में टिप्स और ट्रिक्स भी होती हैं और इन्फॉर्मेशन भी होती है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप फटाफट से कर लीजिए और साथ ही साथ अपने प्यारे प्यारे सुझाव मुझे देते रहिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, एक एग ले लेना है आपने इस तरह से। एग जो होता है ये हमारे बालों के लिए नेचुरल प्रोटीन का काम करता है, ठीक है। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हैं तब आपने पूरा एग लेना है और अगर आपके बाल थोड़े से ऑयली हैं तब आप इसका वाइट पार्ट लें। तो मैं तो, मेरे बाल बहुत ड्राई हैं तो मैं तो इसका पूरा ही, मतलब पूरा एग लेने वाली हूँ। तो ये देखिए, पूरा एग ले लिया है मैंने। अच्छा, आपने अगली चीज़ इसमें मिलानी है। अगर आपके पास ग्लिसरीन है तो आप ग्लिसरीन मिलाएंगे, हनी है तो हनी मिलाएंगे। पिछली बार जो मैंने हेयर मास्क लगाया था उसमें मैंने ग्लिसरीन मिलाया था। इस हेयर मास्क में मैं मिलाऊंगी हनी। एक चम्मच भर के इस तरह से आपने हनी लगा लेना है। अगला हमने लेना है कोई भी एक चम्मच ऑयल, जो भी आपके पास उपलब्ध हो, आपके बालों को जो सूट करता हो, ये लीजिए। इसके बाद हमने लेना है aloe vera gel. Aloe vera gel दो चम्मच लेंगे। जो लोग एलोवेरा जेल का इस्तेमाल नहीं करते हैं उन्होंने लेना है अलसी का पानी। बहुत वीडियोस में मैं बता चुकी हूँ कि अलसी के पानी मतलब कैसे बनाना है अगर आप इस्तेमाल करना चाहते हैं। दोस्तों, इसमें थोड़ी स्मेल आती है, अगर आप पूरा एग लेते हैं तो थोड़ी स्मेल इसमें आएगी, लेकिन अगर आप उसको अच्छे से वॉश करेंगे बाद में, अच्छे से शैम्पू से कंडीशनर लगाएंगे तो आपके बालों में से वैसी स्मेल नहीं आएगी, लेकिन आपके बाल बहुत अच्छे हो जाएंगे। तो ये रेडी हो गया है। अब हम इसमें मिलाएंगे थोड़ा सा दूध। दोस्तों, दूध अगर आपके पास कच्चा नहीं है तो फ्रिज का ठंडा दूध लीजिए, ऐसा कुछ नहीं है कि कच्चा ही दूध लेना है आपने। तो ये रेडी हो गया है। अब हम इसको अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं और फिर हम लगा के देखेंगे।
तो चलिए लगाना शुरू करते हैं। पैक लगाने से पहले अपने बालों को सुलझा लीजिए दोस्तों। ध्यान रखिए कि आपके बाल साफ़ होने चाहिए, ऐसा ना हो कि बहुत समय से आपने बाल नहीं धोए हैं, पूरा डस्ट पोल्यूशन सब है। तो ये इस तरह से पैक आपने जड़ों में लगाना शुरू करना है, क्योंकि ये वाला जो प्रोटीन पैक है ये जड़ों से लेके बालों के अंत तक लगेगा।
अब आपने और भी बहुत सारी चीज़ें ध्यान के, बालों का शाइनी, चमकदार और लंबे होने का एक और राज होता है कि आप हेल्दी खाना खाएं। आपने देखा होगा मेरे बाल पहले बहुत छोटे थे, काफ़ी लंबे हो गए हैं। बस इन्हीं सब चीज़ों का इस्तेमाल करती हूँ और साथ में थोड़ा सा हेल्दी डाइट की तरफ भी ध्यान देती हूँ मैं। तो इस तरह से लट लट निकाल के, यानी ऐसे पार्टीशन कर करके आपने पूरे बालों में लगाना है। अगर आप चाहते हैं कि आप बालों को स्ट्रेट रखें तो आपने खुले छोड़ने हैं बाल, और अगर आप मतलब जिस भी पोजीशन में रहें, वेव आ जाए या थोड़े से कर्ली हो जाए तो आपको प्रॉब्लम नहीं है, तो आप बालों को बांध भी सकते हैं। अब मैं आपको बता दूं कि अगर आपको लगे कि आपके बाल बहुत ही ज़्यादा ड्राई है तो आप थोड़ा सा कैस्टर ऑयल का इस्तेमाल इसमें ज़रूर करें। मुझे पता है आप बोलेंगे कि कैस्टर ऑयल जब हम लगाते हैं तो वो निकलता नहीं है बालों में, बट इट्स ओके, गर्म पानी से, गुनगुने पानी से धोएं, निकल जाता है। तो ये देखो, ये मैंने पूरा, और आपने ध्यान दिया होगा कि दो मुँहे बाल होते हैं ना, जहाँ से मैंने पूरा बालों को उसमें डिप कर दिया है ताकि अच्छे से मॉइस्चर मिल जाए, क्योंकि हमने शहद जो डाला है वो अच्छे से मॉइस्चर देगा। अच्छे से लगा लो, मतलब पूरे बालों में अच्छे से लग जाना चाहिए। ये एक ऐसा मास्क है जो जड़ों से लेके अंत तक लगेगा, तभी आपको फ़ायदा अच्छा देगा। अब आपने लगाना कब कब है, हफ्ते में कम से कम एक बार तो आप इसको ज़रूर लगाएं। अगर आप दो बार लगा सकते हैं तो बहुत ही बेहतर है। मान लीजिए आपने आज सर धोया है, ठीक है, और आप अगले से अगले दिन आप बालों में इसको लगा सकते हैं, लेकिन चार पाँच दिन बाद अगर लगाना है तो इसको लगाने से पहले आप दोबारा से शैम्पू करेंगे, बालों को ड्राई कीजिए और उसके बाद फिर लगाइए। और ध्यान देना है आपने कि पूरे बालों में लगाइए। जब आप इसको लगाने के बाद अपने बाल धोएंगे ना, बहुत silky और शाइनी होते हैं बाल, और इससे बालों की ग्रोथ भी बढ़ती है। कोई भी क्वेश्चन है आपका इस वीडियो रिलेटेड तो please feel free to ask in comment section, और अपना फीडबैक भी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा।
तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। अब इतना वीडियो देख लिया तो लाइक तो कर दो यार, लाइक तो बनता है, है ना, बनता है ना, तो कर दो। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप भी फटाफट से कर लो, और मेरे वीडियोस को अपने दोस्तों, यारों, प्यारों और सबके साथ शेयर करो दोस्तों, सबको फ़ायदा मिलना चाहिए। और साथ ही साथ आपने अपना खूब सारा ध्यान रखना, क्योंकि आपको पता है अभी कोविड का टाइम चल रहा है, अननेसेसरी घरों से बाहर नहीं निकलना है, बहाने बना बना के कि अरे ये ले आते हैं वो ले आते हैं। पुलिस बाहर खड़ी रहती है बिल्कुल गेट के पास, हाँ, और बहुत मारती है। <laughs> तो आप घरों पे रहिए, अपने अपने सुरक्षित रहिए और हमेशा पॉजिटिव रहिए। बाय।